Hello students, welcome to my channel. तो प्रीवियसली हमने F Y B com semester two के लिए एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें हमने consignment account स्टार्ट किया था, जिसमें हमने consignment बिजनेस क्या होता है और consignment बिजनेस और सेल्स के बीच में क्या फ़र्क होता है उसका डिफरेंस भी क्या था, उसके रिलेटेड थोड़े बहुत टर्म को समझा था। ओके, और यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ, आप अगर अकाउंट्स के पूरे वीडियो देखना चाहते हो तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके हमारा परचेस वर्जन परचेस कर सकते हो, ठीक है, जिसकी फ़ीस काफ़ी नॉमिनल सी रहेगी। ओके, और हमारे स्टेट्स का जो वीडियो लेक्चर है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, जहाँ पर एक चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है, जो आप जाके देख सकते हो। हमारे प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ पर देख सकते हो कि टोटल 17-18 वीडियो अपलोड हो चुके हैं। और जो भी स्टूडेंट उसका पेमेंट वर्जन परचेस करना चाहता है तो बाकी के सारे वीडियो भी देख सकते हैं। ओके, अब यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं आज से consignment account, और consignment के रिलेटेड और अकाउंट्स के रिलेटेड आपको जो भी वीडियो देखने हैं वो इस प्लेलिस्ट को फॉलो करते रहिए। और हाँ, इसका अगर फुल पेमेंट वर्जन आपको परचेस करना है तो आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखो consignment का परफॉर्मा कि consignment account में एंट्री कैसे होती है, आप कौन सी अकाउंटिंग एंट्री पास करते हो। तो देखो यहाँ पर हम जो एंट्री करेंगे वो इन बुक्स ऑफ कंसाइनर करेंगे, पहली बात, ठीक है। हम जो एंट्री करेंगे वो in books of consignor. Consignor मतलब कौन था, गुड्स जो बेचने के लिए एजेंट को देता था, मतलब कि ओनर, ओनर की बुक्स में हम एंट्री करेंगे। और यहाँ पर जो consignment account का परफॉर्मा है वो हम देखते हैं कि किस हिसाब से होता है, ठीक है। तो चलिए हम पहले हमारे एक छोटी सी स्टोरी स्टार्ट करते हैं और फिर उसके रिगार्डिंग हम पूरा क्वेश्चन की एंट्री को वगैरह समझेंगे। जैसे कि हमने प्रीवियसली वीडियो में भी देखा था कि ये मिस्टर ए है जो कि कौन है, कंसाइनर है, ओके, जो गुड्स का कौन है, ओनर है। और ये जो है मिस्टर बी जो कि कौन है, कंसाइनी, ओके, ये कंसाइनी है मतलब एक तरीके से एन एजेंट, ओके। अब ए जो है वो क्या करेगा, बी को गुड्स गुड्स बेचने के लिए देगा, ठीक है। सपोज कर लो ए ने, मतलब ए ने 100 टीवी जो है वो बी को बेचने के लिए दिए, लेकिन वो टीवी की कॉस्ट तो कुछ होगी, मतलब जो सी, जो टीवी जो ए ने बी को बेचने के लिए दिए एजेंट को कि भाई ये सौ टीवी हमको बेच के दे, ठीक है। तो यहाँ पर ये टीवी की जो कॉस्ट होगी वो चलो हम सपोज कर लेते हैं दस हजार का सस्ता वाला टीवी है, तो सौ टीवी उसने कितने भेजा बी को, मतलब टोटल कितने लाख का गुड्स भेजा, सौ टीवी इंटू दस हजार, ठीक है। टोटल जितने भी पैसे का गुड्स उसने उसको भेजा वो यहाँ पर हम एंट्री करते हैं consignment account में डेबिट साइड, यहाँ पर लिखते हैं to goods sent on consignment, यानी गुड्स सेंट, ओके, ठीक है। मतलब आप यहाँ पर लिखोगे सौ टीवी इंटू कितना, हजार, सॉरी दस हजार था, दस हजार का एक टीवी था, तो आप दस हजार से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। और जो भी अमाउंट आई वो आप यहाँ पर आउटर साइड शो कर दोगे, that's it, ठीक है। फर्स्ट एंट्री ये रहेगी, ठीक है। अब जनरली कभी-कभी क्वेश्चन ऐसे भी पूछते हैं कि ये जो सौ टीवी उसने उसको बेचने के लिए जो दिया, सेंड किया, वहां पर कभी क्वेश्चन में क्या होता है कि ये जो सौ टीवी की जो कॉस्ट है ना, कॉस्ट, कॉस्ट प्राइस जिसको हम सीपी बोलेंगे, कॉस्ट प्राइस, वो चलो दस हजार है। ये ए को मालूम है कि उसकी कॉस्ट दस हजार, लेकिन ए अगर बी को जब बेचने के लिए वो सौ टीवी देता है तब वो क्या करेगा, वो सौ टीवी की दस हजार की प्राइस नहीं बताता, वो बोलता है कि ये जो टीवी है वो बारह हजार का एक टीवी है, ठीक है। बी को बोलेगा तुझे बारह हजार में बेचना है, बारह हजार से कम प्राइस में नहीं बेचना, ठीक है। बारह हजार से ज़्यादा प्राइस में बेच सकता है बी, कम प्राइस में नहीं बेचेगा, उसको बोलते हैं इनवॉइस प्राइस। क्या बोलते हैं उसको? इनवॉइस प्राइस, ठीक है। मतलब ए जब भी कॉस्ट के ऊपर कुछ प्रॉफिट पहले से ही ऐड करके, मतलब कितना प्रॉफिट ऐड किया एक टीवी के ऊपर, देखो दस हजार का टीवी था, उसने बारह हजार में बता के उसको दे दिया, तो यहां पर प्रॉफिट आपने कितना ऐड किया, टू थाउजेंड। ये जो प्रॉफिट है वो ऐड किया है उसने और फिर जाके इनवॉइस प्राइस बना दी। तो बी को तो यही लगेगा बारह हजार में बेचना है, बारह हजार की कॉस्ट, ठीक है। तो यहां पर जब ऐसा सिस्टम हुआ, जब क्वेश्चन के अंदर इस टाइप का सिस्टम हुआ, तो आपको यहां पर क्या लिखा है, देखो मैंने, if a good sent on invoice price then record on invoice price. मतलब जब भी गुड्स इनवॉइस प्राइस पे आप बेचोगे, मतलब बेचोगे नहीं, एजेंट को दोगे, तब आपको यहाँ पर बारह हजार मतलब इनवॉइस प्राइस ही लेना है।
That's it, clear. उसके बाद ये जो 2000 का प्रॉफिट ऐड किया, वो प्रॉफिट की एंट्री कहाँ जाएगी, तो वो इस साइड जाएगी क्रेडिट साइड। मतलब 100 टीवी के ऊपर कितना प्रॉफिट ऐड करके उसको दिया था, 2000। एक टीवी का 2000 प्रॉफिट, मतलब कॉस्ट तो उसकी हजार, मतलब 10,000 थी, 12,000 में मतलब वो इनवॉइस प्राइस पे बेच रहा है उसको, मतलब इनवॉइस प्राइस पे सेंड कर रहा है। तो जब भी कंसाइनर कंसाइनी को इनवॉइस प्राइस पे गुड्स सेंड करता है तब 12,000 इनवॉइस प्राइस पे गुड्स रिकॉर्ड होगा और उसका जो प्रॉफिट एलिमेंट्स है, जो प्रॉफिट ऐड किया है वो यहाँ पर क्रेडिट साइड होगा by goods sent on consignment account. ये देखो यहाँ पर लिखा भी है difference between the invoice price and cost price, ठीक है। किसके बीच में डिफरेंस आएगा, इनवॉइस प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में जो भी डिफरेंस है वो यहाँ पर रिकॉर्ड होगा। Okay, that's it. Okay, ये क्लियर हो गया आपको। अब आगे बढ़ते हैं, आगे आपको देखो यहाँ पर कुछ और सिस्टम हम देखते हैं। देखो अब ये जो कंसाइनर जो है वो कंसाइनर क्या करेगा, कंसाइनी को गुड्स सेंड करेगा। तो ये गुड्स ऐसे उड़ के तो जाएगा नहीं ना, वो तो टेंपो में भेजना पड़ेगा, तो रेलवे थ्रू जाएगा या ना कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ मतलब बंदोबस्त करना पड़ेगा ना उधर तक दे, मतलब सेंड करने के लिए। तो मतलब इस तरीके से टेंपो में गुड्स भर के वहां तक दे आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ तक गुड्स जाने के लिए जो टेम्पो का जो ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंस है, ठीक है, फिर जो इंश्योरेंस का एक्सपेंस है, ट्रांसपोर्टेशन में कभी नुकसान हो जाता है, ठीक है, उस टाइप के जो एक्सपेंसेस है वो इसको लगेगा। मतलब कंसाइनर को कुछ एक्सपेंस भी होगा, ऐसा थोड़ी है फ्री में गुड्स उधर तक पहुंच जाएगा। Transportation expenses, carriage expenses, octroi, insurance, ठीक है, ये सब होता है क्योंकि यहाँ से यहाँ तक गुड्स जाने के लिए, ठीक है, तो ये जो खर्चे करने पड़ेंगे वो कंसाइनर करेगा। तो मतलब कंसाइनर जो भी खर्चा करेगा, जो भी एक्सपेंसेस करेगा, वो यहाँ पर लिखेंगे हम टू बैंक अकाउंट्स और इसको लिखना है expenses paid by the consignor for the sending goods, ठीक है। मतलब जो भी एक्सपेंसेस कंसाइनर ने किया सेंडिंग ऑफ गुड्स के लिए वो यहाँ पर आएगा। और उसमें कौन से कौन से एक्सपेंस होते हैं, तो जनरली मैंने थोड़े बहुत नोट के तरीके यहाँ पर दो तीन एक्सपेंसेस बताए, ठीक है। तो इस टाइप के एक्सपेंसेस यहाँ पर होते हैं। इंश्योरेंस भी आता है, यहाँ पर जो इंश्योरेंस होता है वो जनरली रोड ट्रांसपोर्टेशन का जो इंश्योरेंस होता है, जो ट्रांसपोर्टेशन में नुकसान होता है कभी कभी, वो वो वाला इंश्योरेंस जो होता है वो यहाँ पर आता है, ठीक है। तो ये एक्सपेंसेस यहाँ पर आ गया। अब बढ़ते हैं आगे।
ठीक है। अब यहाँ पर जो गुड्स यहाँ तक पहुंच जाएंगे किसके पास, कंसाइनी के, मतलब यहाँ तक समझो ये टेम्पो यहाँ तक पहुंच गया। अब टेम्पो यहाँ तक पहुंच जाएगा, ये भी बात सही है। तो यहाँ पर पहुंचने के बाद ये जो कंसाइनी है ना उसको भी तो एक्सपेंसेस करने पड़ेंगे। कौन से एक्सपेंसेस? ये जो गुड्स है उसको टेम्पो से उतारेगा, उसके लिए वेजेस पे करेगा, वो जो गुड्स है वो गोडाउन में रखवाएगा, वो गोडाउन का रेंट पे करना पड़ेगा। फिर वो गोडाउन में रख के अगर मानो गोडाउन में कुछ नुकसान हो गया, आग लग गई, उसके लिए मतलब वो गुड्स के ऊपर इंश्योरेंस है वो पे करेगा। फिर वो गुड्स को बेचने के लिए क्या करना पड़ेगा, एडवर्टाइज करनी पड़ेगी। ऐसे तो बेचेगा नहीं, मतलब कैसे, मतलब तो एडवर्टाइज करेगा, वो एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंसेस करेगा। तो मतलब ये कंसाइनी भी कुछ ना कुछ खर्चा करेगा। तब सवाल ये उठता है क्या ये एक्सपेंसेस कंसाइनी का एक्सपेंसेस है? कंसाइनी का एक्सपेंसेस भले है, ये कंसाइनी करेगा ये एक्सपेंसेस, लेकिन कंसाइनी ये एक्सपेंसेस का पैसा जो है वो किसको चार्ज कर लेगा, इसको। मतलब ये एक्सपेंसेस बोलेगा देख भाई ये खर्चा जो है वो भले मैं अभी कर लेता हूँ, लेकिन ये पेमेंट तुझे करना पड़ेगा, मतलब ये जो खर्चा है तेरे गुड्स के रिलेटेड वो मैं अभी कर लेता हूँ, पेमेंट मैं कर दूंगा, लेकिन मैं इस एक्सपेंस का पैसा तेरे पास से वसूल करूंगा, because goods तो तेरा है, तेरा गुड्स बेचने के लिए मैं एक्सपेंस कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसको बोलते हैं कंसाइनी के एक्सपेंस। और कंसाइनी जो भी एक्सपेंसेस करेगा वो हम यहाँ पर लिखते हैं टू कंसाइनी अकाउंट्स। देखो यहाँ पर लिखा भी है expenses of consignee on behalf of the consignor. Consignor के बिहाफ पे करेगा, मतलब एक्सपेंसेस कंसाइनर के ही रहेंगे। एक्सपेंसेस किसके रहने वाले, कंसाइनर के ही रहने वाले, लेकिन करेगा कौन एक्सपेंस, कंसाइनी करेगा। इसीलिए ये एक्सपेंसेस का जो यहाँ पर एंट्री होगा वो कंसाइनी अकाउंट लिखा जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर कंसाइनी अकाउंट लिखोगे और उसकी क्रॉस एंट्री, ध्यान से सुनना, उसकी क्रॉस एंट्री जो है वो ये कंसाइनी के अकाउंट्स में यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्रेडिट साइड, उधर डेबिट इधर credit, expenses of consignee on behalf of the consignor, ठीक है। तो वो यहाँ पर एंट्री होगी, मतलब ये ड्यूअल एंट्री हो जाएगी, इधर डेबिट उधर क्रेडिट। देखो मैंने यहाँ पर कुछ लिखा भी है, godown rent, advertisement expenses, octroi, carriage, ये सब वगैरह खर्चा हो सकता है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं कि ये जो कंसाइनी है, मतलब ये जो एजेंट है वो फ्री में तो काम करेगा नहीं, ठीक है। उसके गुड्स बेचने के लिए, कंसाइनर के गुड्स बेचने के लिए ये क्या लेगा, मतलब ये क्या लेने वाला है, कमीशन लेगा।
बोले कि मुझे क्या मिलेगा, मैं तेरा गुड्स बेच के तो दे देता हूँ, ठीक है, नॉर्मल सा है, ये आदमी उसके गुड्स बेच के देगा तो कमीशन तो लेगा कि नहीं लेगा। अब यहाँ पर कमीशन की बात करते हैं तो बी जब कमीशन लेगा मतलब कंसाइनी के अकाउंट्स में वो कहाँ पर जाएगा, कमीशन कहाँ पर जाएगा, कमीशन कहाँ पर जाएगा, credit side, commission to the consignee. यहाँ पर क्रेडिट हुआ तो consignment account में क्या हो जाएगा, डेबिट, मतलब to consignee accounts commission to the consignee. जितना भी कमीशन हो, आप देखो कमीशन कितने टाइप्स के होते हैं। एक तो ऑर्डिनरी कमीशन होते हैं, जो कि ऑर्डिनरी कमीशन टोटल सेल्स के ऊपर दिया जाता है। डेल क्रेडिट कमीशन जो होता है वो क्रेडिट सेल्स पे दिया जाता है, ध्यान रखना। और ये जो क्रेडिट सेल्स पे दिया जाता है वो except on recommendation of consignor होना चाहिए। मतलब इसका मैं बाद में समझाता हूँ, थोड़ा रुक जाओ, ठीक है। और एक होता है ओवरराइडिंग कमीशन। तीन टाइप के कमीशन है, इसका हम आगे चैप्टर में डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ इसकी एंट्री कर लो। कहाँ पर आता है कमीशन, इधर डेबिट आता है कंसाइनर consignment account में, और कंसाइनी के अकाउंट में क्रेडिट आता है। That's it. इसका मतलब हम आगे समझेंगे, अभी तो हमने बहुत कुछ पढ़ना बाकी है, ठीक है। अब यहाँ पर आगे बढ़ते, ठीक है, यहाँ पर आगे बढ़ते, यहाँ पर आगे है एक तो कंसाइनी अकाउंट्स, ये क्या है, बैड डेप्ट। अब ये बैड डेप्ट क्या चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है। इस कंफ्यूजन को अभी दूर करेंगे, देखो ध्यान से सुनिए। ये जो बी है ना, बी वो गुड्स को बेचेगा, क्या करने वाला, सेल करने वाला। अब ये जो सेल करेगा वो जनरली कौन सा करेगा, कैश सेल, मतलब कैश में ही बेचेगा, क्योंकि बी को पता है कि अगर मैं उधार पे बेचा और फिर मानो चलो पैसे नहीं आए, मतलब चलो किसी को उधार पे बेच दिया, क्रेडिट सेल्स कर दिया, कौन सा सेल कर दिया, क्रेडिट सेल्स, क्रेडिट सेल कर दिया। और जिसको क्रेडिट सेल किया, ठीक है, जिसको क्रेडिट सेल किया, अगर उस आदमी ने बी को पैसा नहीं दिया तो बी फिर ए को क्या जवाब देगा, ठीक है, क्योंकि बी को तो क्या करना पड़ता है, जो भी सेल्स का पैसा आया वो वापस ए को देना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि गुड्स तो उसके थे। तो यहाँ पर प्रॉब्लम में बी फंस जाएगा, इसीलिए बी जो है ना वो जनरली क्रेडिट सेल नहीं करता है, मना कर देता है, भाई मैं बेचूंगा तो कैश में ही बेचूंगा। लेकिन ये जो ए है ना, ए वो थोड़ा रहा बिजनेसमैन टाइप का आदमी, उसने बी को क्या बोला, देख भाई मैं तुझे ना डेल क्रेडिटर कमीशन दूंगा। अब ये क्या है बोले के, बोलते तू उधार पे बेच तो उसके ऊपर मैं तुझे एक्स्ट्रा कमीशन दूंगा, समझ रहे हो, उधार पे बेच मैं तुझे एक्स्ट्रा कमीशन दूंगा, मतलब ये खुश होके क्रेडिट में बेचने लगेगा, क्रेडिट सेल्स करने, ठीक है, ये क्रेडिट में सेल करने। लेकिन अब समझना बहुत अच्छे से ये टॉपिक को, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या करना है, ध्यान से समझना बहुत अच्छे से। देखो ये जो डेल क्रेडिटर्स कमीशन होता है ना, वो क्या होता है, एक लालच होता है। मतलब ए क्या करेगा, बी को बोलेगा देख भाई तू उधार पे बेच, मैं तुझे एक्स्ट्रा कमीशन दूंगा। और ये जो डेल क्रेडिटर्स कमीशन होता है ना, वो किसके ऊपर होता है, ऑन क्रेडिट सेल्स पे होता है। किसके ऊपर होता है, क्रेडिट सेल्स के ऊपर। तो ये जो क्रेडिट सेल्स पे होता है, अब यहां पर होता है क्या, क्रेडिट सेल्स करने से एक मतलब एक रिस्क रहता है। क्या रिस्क रहता है कि यहां पर रिस्क रहता है कि क्रेडिट सेल्स से बैड डेप्ट हो सकता है। तो ये जो बैड डेप्ट है वो कौन, वो नुकसान किसका, अगर ये बैड डेप्ट होता है तो नुकसान किसका, मतलब अगर मानो बी ने किसी को उधार पे बेचा, अब वो आदमी ने उसको पैसे नहीं दिए तो नुकसान हुआ। तो ये जो ए है ना, अगर उसने डेल क्रेडिट कमीशन उसको दिया है, किसको, बी को, तो यहां पर ये जो बैड डेप्ट जो है वो कौन भुगतेगा, बी भुगतेगा, मतलब कंसाइनी। ये जो बैड डेप्ट है ना वो बी भुगतेगा। अब बी भुगतेगा मतलब बैड डेप्ट की एंट्री ए तो करेगा ही नहीं, ए तो करेगा ही नहीं। और ए, ये जो हम consignment account बनाते हैं ना, consignment account जो बनाते हैं, consignment account, वो कौन बनाता है, ए बनाता है। और ये कंसाइनी अकाउंट जो बनाता है वो भी कौन बनाता है, ए बनाता है, ठीक है। ये जो दो अकाउंट हम बनाने वाले वो तो ये बनाएगा ए। अब ए तो बोल देगा बी को, देख भाई मैंने तो तुझे डेल क्रेडिटर्स कमीशन दे दिया, मैंने तो तुझे डेल क्रेडिटर्स कमीशन दे दिया, अब जो बैड डेप्ट होगी वो तू जाने, ठीक है, वो तू जाने, हमें उससे क्या लेना देना, ठीक है। बैड डेप्ट होगी तो वो तू भुगत, ठीक है, मैं तो नहीं लेने वाला वो बैड डेप्ट का, मतलब बैड डेप्ट का रिस्क मैं नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है। तो ये एक होता है। लेकिन अगर रिवर्स सिचुएशन होती तो, मतलब अगर ये डेल क्रेडिटर्स कमीशन नहीं होता सिस्टम में, मतलब ए ने बी को डेल क्रेडिटर्स कमीशन नहीं दिया होता, चलो, और फिर भी ए ने बी को बोला कि तू उधार पे बेच, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी नुकसान होगा वो फिर कौन भुगतेगा, तो फिर ये जो नुकसान है वो बी नहीं, अगर ये बैड डेप्ट का नुकसान है वो बी नहीं भुगतेगा, कौन भुगतेगा फिर, ए भुगतेगा, ए को भुगतना पड़ेगा। और तब जाके ए consignment account में और कंसाइनी अकाउंट में एंट्री करेगा।
ठीक है, कौन भुगतेगा? ए, ए भुगतेगा। मतलब ए जो है ना वो क्या बोलेगा बी को, देख भाई तू उधार पे बेच, अगर बैड डेप्ट होगी तो बैड डेप्ट का जितना भी नुकसान होगा वो ए बोलेगा मैं तुझे दे दूँगा, तू टेंशन मत ले, मैं तुझे दे दूँगा, तू उधार पे बेच। इसीलिए देखो मैंने यहाँ पर लिखा भी है, बहुत अच्छे से नोट बनाई है मैंने। देखो नोट आपको यहाँ पर लिखी है, when del creditors commission given to the consignee, मतलब डेल क्रेडिटर्स कमीशन अगर कंसाइनी को दिया है तो एंट्री होगी तो नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी, because consignor जो है वो उसकी बुक्स ऑफ अकाउंट में कोई एंट्री नहीं होगी, क्योंकि उसने डेल क्रेडिटर्स कमीशन दे दिया है। अब जो रिस्क होगा बैड डेप्ट का वो कौन उठाएगा, तो कंसाइनी उठाएगा लॉस, जो भी बैड डेप्ट का होगा। लेकिन when del creditors commission not given, अगर डेल क्रेडिटर्स कमीशन नहीं होगा तो एंट्री होगी, तो यस बिल्कुल एंट्री होगी। कौन सी एंट्री होगी? Entry in the consignor books of account, मतलब कंसाइनर के बुक्स ऑफ अकाउंट में एंट्री होगी for the bad debt, because consignor जो है वो रिस्पॉन्सिबल रहेगा लॉस के लिए बैड डेप्ट के। ठीक है, इसीलिए यहाँ पर हम बैड डेप्ट रिकॉर्ड करेंगे, मतलब यहाँ पर बैड डेप्ट रिकॉर्ड करेंगे कब, तो वो जो बैड डेप्ट रिकॉर्ड करेंगे वो सेकेंड केस में बैड डेप्ट रिकॉर्ड करेंगे, मतलब कब, जब डेल क्रेडिटर्स कमीशन नहीं दिया होगा और उस वाली अमाउंट पे बैड डेप्ट हुआ, मतलब ए ने बी को डेल क्रेडिटर्स कमीशन नहीं दिया और बैड डेप्ट हुआ, तो फिर एंट्री यहाँ पर की जाएगी। और ये एंट्री की क्रॉस एंट्री कहाँ पर जाएगी, तो यहाँ पर जाएगी बाय consignment account. ठीक है, क्योंकि कंसाइनी को, कंसाइनी को उतना पैसा देना भी तो पड़ेगा, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी किसने उठाई थी, ए ने। मतलब ए बोलेगा कि भाई देख तुझे डेल क्रेडिटर्स कमीशन तो नहीं दूँगा, लेकिन अगर तू क्रेडिट पे बेचेगा और बैड डेप्ट होगी तो उसका पैसा जरूर मैं दे दूँगा, ठीक है, वो मेरे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तू टेंशन मत ले उस चीज़ का। अब यहाँ पर बात करते हैं आगे तीसरे पॉइंट की। तीसरे पॉइंट में क्या लिखा है, देखो, when goods are sold on credit on recommendation of the consignee. अब ये क्या है रिकमेंडेशन वाला, वो पहचान वाले होते हैं ना, रिश्तेदार वाले, वो सब आ गए। अब देखो यहाँ पर जैसे एक मिस्टर सी करके कोई था, अब ये जो मिस्टर सी था ना वो मिस्टर ए की पहचान में था, मतलब इसकी पहचान में था, मतलब मिस्टर ए की पहचान में था मिस्टर सी। और जो सी है ना वो बी के पास गया और बोला कि भाई मुझे उधार बेच, क्रेडिट पे दे मुझे, क्रेडिट सेल्स कर। बी बोलेगा ना जी, अगर कल के उठ के तूने पैसा नहीं दिया तो मैं किसको बोलूँगा, मतलब मैं ए को क्या बोलूँगा, ठीक है। तो जो सी है ना वो ए को बोलेगा कि भाई देख तेरा जो एजेंट है ना वो तो मुझे क्रेडिट पे दे भी नहीं रहा है, ठीक है, तो ए क्या करेगा, सी को बोलेगा कि बी को बोलेगा कि ये जो सी है ना वो मेरी रिकमेंडेशन से, मतलब ये मेरे पहचान में, ओके, तो उसको उधार पे बेच, कोई प्रॉब्लम नहीं, अगर नुकसान होगा तो मेरी जवाबदारी, नुकसान होगा तो किसकी जवाबदारी, ए की जवाबदारी, ऐसा ए बोल देगा। मतलब ये रिकमेंडेशन वाला जो हो गया ना, तो रिकमेंडेशन से बेचा, मतलब एक ही रिकमेंडेशन से बी ने सी को बेचा, मतलब एक ही पहचान से बी ने सी को गुड्स बेचा, और वहां पर सी जो है उसने फिर पैसा नहीं दिया, बैड डेप्ट हुआ, बैड डेप्ट हुआ। तो जितनी भी बैड डेप्ट हुई क्या उसका रिस्पॉन्सिबल ए रहेगा, तो यस रहेगा, तो ए को यहाँ पर एंट्री करनी पड़ेगी, तो यस बिल्कुल करनी पड़ेगी बैड डेप्ट की एंट्री। देखो यहाँ पर लिखा भी है the loss of bad debt is to be borne by the consignor not by the consignee. Consignee responsible नहीं है, इसीलिए consignor will debit the consignment account और credit the consignee account with the amount of bad debt. मतलब आपको यहाँ पर दूसरे नंबर और तीसरे नंबर में जो बैड डेप्ट होगी ना उसकी एंट्री यहाँ पर करनी है, दूसरे और तीसरे नंबर वाले, पहले नंबर वाले एंट्री यहाँ पर नहीं आनी चाहिए। पहले नंबर में जो बैड डेप्ट होगी उसकी एंट्री नहीं आनी चाहिए, उसमें नो एंट्री है, मतलब यहाँ पर नो एंट्री है। क्लियर? तो ये पूरी स्टोरी अपनी यहाँ पर होती है फिनिश। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं स्टोरी में। अब देखो कंसाइनी जो है वो क्या करेगा, गुड्स बेचेगा, ठीक है, सही बात है, गुड्स बेचना चाहिए उसको, ठीक है, बेचने के लिए तो एजेंट को मतलब उसको दिया है ओनर ने, तो वो बेचेगा क्रेडिट सेल्स, वो बेचेगा credit sale, cash sale, credit sales वो रिकमेंडेशन वाला जिसको सी को बेचा था वो, और कभी-कभी वो पर्सनल यूज किया वो वाला गुड्स भी। तो ये जितना भी गुड्स बेचेगा वो टोटल सेल्स हो जाएगा, तो टोटल सेल्स पे यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑर्डिनरी कमीशन। कौन सा कमीशन होता है, ऑर्डिनरी कमीशन। और ये जो क्रेडिट सेल्स होगा वहां पर उसके ऊपर कौन सा कमीशन होता है, डेल क्रेडिटर्स कमीशन। देखो यहाँ पर लिखा है except on recommendation of consignor, मतलब जो कंसाइनर की पहचान लेके गया है ना उसके ऊपर जो क्रेडिट सेल्स होगा वो वाला क्रेडिट सेल्स, उसके ऊपर डेल क्रेडिटर्स मत देना। और ओवर रीडिंग कमीशन हम बाद में कभी डिस्कस करेंगे इसको नेक्स्ट कोई वीडियो के अंदर, जब क्वेश्चन के अंदर आएगा, ठीक है, आने वाले वीडियो में इसको हम डिस्कस करेंगे, अभी इसकी अभी ज़रूरत नहीं है, अभी सिर्फ समझ के रखो, हाँ ये एंट्री इधर आएगी, ठीक है। अब इसकी एक क्रॉस एंट्री वापस होगी, क्योंकि कंसाइनी ने बेचा तो कंसाइनी ने बेचा तो कंसाइनी के अकाउंट में, मतलब कंसाइनी के अकाउंट में यहाँ पर भी जाएगा consignment account सेल्स, जितना भी बेचा उसका टोटल एंट्री मार दो यहाँ पर, ठीक है, काम हुआ यहाँ पर फिनिश, ठीक है। अब होता है यहाँ पर थोड़ा सा लॉस।
ठीक है, कभी कभी क्या होता है गुड्स नुकसान भी तो होता है ना, मतलब चलो गोडाउन में गुड्स था जल गया, मतलब आग लग गई, ठीक है, तो आग लग गई उसमें नुकसान हो गया, तो इंश्योरेंस कंपनी आएगी, चलो भाई ठीक है हम आपको थोड़े बहुत पैसे दे देंगे अगर आपने इंश्योरेंस निकाला, तो वो यहाँ पर लिख देना insurance claim for the loss. और मतलब समझो दस हज़ार का गुड्स जल गया, मतलब आपका दस हज़ार की कॉस्ट का गुड्स जल गया, मतलब आपका दस हज़ार का गुड्स जो था वो नुकसान हो गया, और दस हज़ार में से इंश्योरेंस कंपनी बोलती है चलो हम आपको जी छः हज़ार दे देंगे क्लेम का, मतलब छः हज़ार का पैसा दे देंगे। तो सीधी बात है जो चार हज़ार है वो तो नुकसान हो गया हमारा, दस हज़ार के गुड्स में से छः हज़ार दे रहे हैं, तो चार हज़ार यहाँ पर रिकॉर्ड कर देंगे normal loss, abnormal loss, sorry abnormal loss होता है। जनरल प्रॉफिट लॉस अकाउंट में हम उसको रिकॉर्ड करेंगे चार हज़ार, मतलब लॉस हुआ, लॉस में से मतलब जितना इंश्योरेंस कंपनी ने दे दिया तो ठीक है, अगर पूरे पूरा पैसा नहीं दिया इंश्योरेंस कंपनी ने तो समझ लो पूरा दस हज़ार का नुकसान हो गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक और चीज़ है, एबनॉर्मल लॉस है, और एक और चीज़ आती है नॉर्मल लॉस। क्या आती है? Normal loss. दो टाइप के लॉस होते हैं, नॉर्मल और एबनॉर्मल लॉस, वो हम आगे पढ़ेंगे आपको नेक्स्ट किसी वीडियो में, अभी तो बहुत कुछ करना है, ये सब कुछ पढ़ना है, ठीक है। नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस, देखो यहाँ पर लिखा है नॉर्मल लॉस और एबनॉर्मल लॉस हम यहाँ पर पढ़ेंगे, ठीक है। अभी इसका टाइम है, जब धीरे धीरे हम स्टेप बाय स्टेप समझते आएंगे तब तक हम उसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो ये तो आपने यहाँ पर एंट्री कर लिया। अब रह जाता है स्टॉक, consignment स्टॉक अकाउंट। अब क्या होता है देखो, ये जो सौ टीवी जो बेचने के लिए दिया था, ठीक है, हमने स्टार्टिंग में ये जो सौ टीवी बेचने के लिए उसको दिया था, अब जरूरी तो है नहीं कि सारे टीवी बेच दिए होंगे, कुछ टीवी का स्टॉक रहता है, मतलब उसने सौ टीवी सेंड किए थे, उसमें से समझो ना कुछ टीवी अभी भी अनसोल्ड है, मतलब कंसाइनी जो है ना, ये मिस्टर कंसाइनी जो मिस्टर पी, उसके पास अभी भी दस टीवी अनसोल्ड है, अनसोल्ड है। तो ये जो अनसोल्ड टीवी है उसका क्या करना है, तो वो स्टॉक है, मतलब अभी तक अनसोल्ड है, तो वो यहाँ पर एंट्री होगी consignment स्टॉक अकाउंट। और इसकी वैल्यूएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको मैं थोड़ा अलग लेवल पे, मतलब ये हम इसको करेंगे स्टॉक की वैल्यूएशन। ओके, अब ये स्टॉक की वैल्यूएशन के लिए हम यहाँ पर पढ़ेंगे स्टॉक वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक।
ठीक है, अभी रुको, अभी इसको समझ के रखो कि स्टॉक की एंट्री यहाँ पर आएगी। ठीक है, स्टॉक की एंट्री यहाँ पर आएगी। और ये जो स्टॉक होता है ना स्टूडेंट्स, स्टॉक, उसके ऊपर भी आपको ये एंट्री करनी पड़ती है to consignment stock reserve account. Okay, और ये क्या होता है, ये वही चीज होती है जो आपने स्टार्टिंग में किया था, मतलब difference between IP and CP, मतलब invoice price and cost price. मतलब ये जो आपने जब गुड्स सेंड किया था ना, तब ये जो 2000 का एंट्री किया था ना 100 गुड्स के ऊपर, तो वहां पर जब आपका क्लोजिंग स्टॉक रह गया तो यहाँ पर 2000 इंटू कितने का स्टॉक रह गया था, 10, तो वो एंट्री भी तो यहाँ पर करनी पड़ेगी, समझ रहे हो। मतलब जो गुड्स अनसोल्ड है उस पे 2000 का तो प्रॉफिट हुआ ही नहीं है ना। मतलब समझो जो 2000 मतलब जो 10 टीवी अनसोल्ड है उसके ऊपर क्या 2000 का प्रॉफिट हुआ है, नहीं हुआ है, तो वो 2000 का एंट्री यहाँ पर करेंगे स्टॉक रिजर्व अकाउंट। ठीक है, और एक और लास्ट एंट्री रह जाती है, बहुत अच्छी एंट्री है, तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। क्या रह जाता है, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। अब ये जो है डिस्काउंट ऑन बिल रिसीवेबल, अब इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ये क्या होता है। देखो स्टूडेंट समझना आराम से, देखो यहाँ पर क्या होता है, थोड़ा सा हम स्पेस बना लेते हैं, ये सब कचरा थोड़ा साफ कर लेते हैं। ठीक है, चलो सेकेंड, हाँ ये आपका हो गया काम खत्म, जिसका काम खत्म हो गया उसको निकाल देंगे, जाने दो। हाँ अब देखो, ए ने जब बी को गुड्स बेचने के लिए दिया था, कितने गुड्स बेचने के लिए दिए थे, तो आप बोलोगे सर 100 टीवी दिया था और 12,000 रुपये के एक टीवी था, मतलब आपको इतने टीवी दिए थे, मतलब इतने लाख का गुड्स ए ने बी को दिया बेचने के लिए। अब जब ये काम होता है ना, तब उस टाइम पे क्या होता है, ये जो ए तो होता है वो तो बिजनेसमैन थोड़ा मतलब होशियार टाइप का आदमी होगा ना, तो ए क्या करेगा, बी के पास से कुछ पैसे पहले से ही एडवांस में मांग लेता है। ठीक है, पहले से ही एडवांस में मांग लेता है, मांगना पड़ेगा ना, मतलब समझो कल के उसके गुड्स लेके वो मतलब फिर दिखा ही नहीं, मतलब फ़ोन भी नहीं उठा रहा, तो क्या करोगे। तो वहाँ पर इस टाइप के एजेंट के पास से ऐसे गुड्स का पैसा मांग लिया जाता है। ठीक है, मतलब एजेंट के पास से थोड़ा बहुत एडवांस लिया जाता है, एडवांस।
अब ये जो एडवांस लेते हैं ना वो जनरली होता है बिल्स रिसीवेबल टाइप का, मतलब ये बिल्स रिसीवेबल होता है। मतलब ए जो है ना बी से पहले से बिल्स रिसीवेबल लिखवा देता है कि भाई तू मुझे बिल्स रिसीवेबल दे दे, मतलब एक तरीके से एडवांस में पैसा ले लेता है। और ये बिल्स रिसीवेबल जो होता है वो ए क्या करता है, बैंक में जाके क्या करवा देता है, डिस्काउंट करवा देता है। बैंक वाले को दे के वो बैंक वाले से बिल रिसीवेबल का पैसा ले लेता है। सपोज करो जैसे 12 लाख के गुड्स से उसके सामने उसने 6 लाख का बिल रिसीवेबल ले लिया। कितने लाख का? 6 लाख। अब ये 6 लाख का बिल रिसीवेबल जो है वो ए क्या करेगा, बैंक को जाके दे देगा। बैंक को बोलेगा भाई 6 लाख का बिल रिसीवेबल है, मुझे 6 लाख चाहिए। बैंक बोलेगा हम 6 लाख थोड़ी देंगे तुमको, ये 6 लाख जो बिल रिसीवेबल है उसका थोड़ा बहुत डिस्काउंट काटती है। बैंक क्या काटती है, उसमें से डिस्काउंट काटती है, डिस्काउंट मतलब 6 लाख में से कुछ डिस्काउंट के पैसे काट लेंगे और फिर जो बचे हुए पैसे हैं वो ए को वापस कर देगी बैंक, और ये बिल रिसीवेबल जो है वो 6 लाख का बैंक ले लेगी। ठीक है, और ये जो डिस्काउंट होता है ना, डिस्काउंट, उसकी एंट्री यहाँ पर होती है स्टूडेंट। देखो उसकी एंट्री यहाँ पर होती है, यहाँ पर ये डिस्काउंट की एंट्री होती है। और जब वो एडवांस का पैसा दिया ना, एडवांस का पैसा, जब बी ने ए को एडवांस का पैसा दिया, वो बाय बिल रिसीवेबल दिया, तो बिल रिसीवेबल अकाउंट यहां पर आता है कि advance receive from the consignee. ठीक है, इतना खत्म होते ही आपका क्वेश्चन खत्म हो जाता है, फिनिश। और फिर आपको क्या करना है, टोटल करना है पहले क्रेडिट साइड का, फिर यहाँ पर अगर देखते हैं कि प्रॉफिट आएगा तो यहाँ पर डिफरेंस आएगा प्रॉफिट लॉस में, ठीक है, और अगर लॉस आया तो फिर यहाँ पर डिफरेंस आएगा लॉस। ओके, और इसी तरीके से यहाँ पर आप टोटल करोगे, मतलब कंसाइनी के पास से कितना पैसा लेना है, कंसाइनी के पास कितना पैसा लेना है उसका यहाँ पर टोटल किया जाएगा, और फिर उस टोटल में से देखा जाएगा कि कंसाइनी के पास से कितना पैसा मांगना है। वो 12 लाख में से 6 लाख का तो एडवांस दे दिया था, समझो 12 लाख में से तो 6 लाख का एडवांस दे दिया था, तो 6 लाख में से जितना भी पैसा उसका मतलब काटना था वो काट के कंसाइनी क्या करेगा, बाकी बचा हुआ पैसा है वो उसको दे देगा, या तो चेक से देगा तो बाय बैंक लिखेंगे, और बिल रिसीवेबल से वापस दिया तो बिल रिसीवेबल लिख देंगे। ठीक है, जो भी बैलेंस अमाउंट आया वो।
That's it, complete हो गया। यहाँ पर पूरा आपका परफॉर्मा कंप्लीट हो गया एकदम परफेक्टली। अच्छे से समझ में आया होगा तो कमेंट करके प्लीज़ बताना, ताकि मुझे और थोड़ा नए वीडियो अच्छे तरीके से बनाने की मोटिवेशन मिले। ओके, और अगर आपको आगे के वीडियो देखना है और जो भी थोड़ा बहुत बाकी का टॉपिक है वो हम नेक्स्ट आने वाले वीडियो में देखेंगे, और हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो परचेस वर्जन वालों के स्टूडेंट्स के लिए हो, और वहाँ पर आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो आगे के वीडियो देखने के लिए। तो अच्छे से अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप आगे के वीडियो परचेस कर सकते हो। और यहाँ पर आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मतलब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम वैल्यूएशन ऑफ स्टॉक को समझेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है आपके चैप्टर में, बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब एक शॉर्ट क्वेश्चन भी बहुत बार वैल्यूएशन पे पूछा जाता है, वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। ठीक है, तो हम उसको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर समझेंगे बहुत अच्छे से कि उसको कैसे ट्रीटमेंट दिया जाएगा। ओके, चलिए, तो good bye and take care.